तो दोस्तों, कक्षा आठवीं Board Exam 2023 के Admit Card या प्रवेश पत्र वो जारी हो चुके। इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप किस प्रकार से और कैसे ये Admit Card Download कर सकते हैं, और इसी के साथ Admit Card को लेके दो तीन खास बातें वो भी इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं, तो वीडियो के साथ वो आप बने रहिए। नमस्कार साथियों, मैं हूं आपका अपना साथी RAJ GURU JI और आप देख रहे हैं Raj School Help YouTube channel. तो दोस्तों, कक्षा आठवीं के Admit Card Download करने के लिए सबसे पहले आपको शाला दर्पण की जो ऑफिशियल वेबसाइट है यहां पर आपको आना है। यहां पर आने के बाद आपको लॉगिन पे क्लिक करना है। जैसे आप लॉगिन पे क्लिक करोगे तो देखिए इस तरह से पेज ओपन होगा। फिर से आपको यहाँ पे स्कूल और एग्जाम सेंटर लॉगिन का ऑप्शन है, इस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद फिर से आपको यहाँ पे लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो ये लॉगिन पेज है वो ओपन हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए लॉगिन पेज पर आने के लिए हमें यहाँ पे देखिए चार पांच बार वो क्लिक करना पड़ा। क्यों ना हम यहाँ पे केवल दो क्लिक में वो पहुंच जाए। इसके लिए आप हमारी वेबसाइट पे विजिट कर सकते हो, क्योंकि हमारी वेबसाइट पे इसका डायरेक्ट लिंक है वो प्रोवाइड करवा दिया आपकी सुविधा के लिए। हमारी वेबसाइट का नाम है W W W dot RAJ GURU JI dot com. जैसे आप हमारी वेबसाइट पे आओगे तो देखिए मेनू बार में भी आपको यहाँ पे मेनू मिल जाता है। थोड़ा सा यहाँ पे नीचे आओगे तो नीचे भी देखिए इधर उधर आपको ये लिंक दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पर भी आपको कक्षा आठवीं और पांचवी का डायरेक्ट लिंक है वो मिल जाएगा। थोड़ा सा नीचे आओगे तो यहाँ पर भी आपको है डायरेक्ट लिंक मिल जाएगा। किसी एक लिंक पे आपको क्लिक करना है, नया पेज ओपन होगा। अब इस नए पेज के अंदर यहाँ पे देखिए आपको स्कूल लॉगिन का ऑप्शन है वो मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो देखिए डायरेक्ट आप लॉगिन पेज पे आ जाते हो। यहां पर आने के बाद यदि आपकी गवर्नमेंट स्कूल है तो आपको यहाँ पे अपनी शाला दर्पण आईडी और पासवर्ड डालना है। यदि आपकी प्राइवेट स्कूल है तो आपको अपना पीएसपी कोड और पासवर्ड डालना है और अपनी आईडी के अंदर लॉगिन है वो कर लेना है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे कहना चाहूंगा, देखिए हमारी जो प्राइवेट स्कूल साथी हैं उनको लॉगिन को लेकर एक समस्या आ सकती है। कई बार वो अपना सही पीएसपी कोड और पासवर्ड डालने के बाद भी लॉगिन नहीं कर पाते। अगर आपके सामने भी इस प्रकार की समस्या आती है तो आपका ये जो पीएसपी कोड है और अपने पीएसपी कोड से पहले देखिए ये जो पी दे रखा है ना अल्फाबेट, इसमें और इस डिजिट के बीच में आपको एक स्पेस लगाना है, फिर आपको लॉगिन करना है। अगर स्पेस लगाने से भी आप लॉगिन नहीं कर पा रहे हो, सेम एरर आ रहा है, तो फिर आपको स्पेस है वो हटा देना है, तो फिर आप लॉगिन है वो कर पाओगे। क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि स्पेस लगाने से आप लॉगिन करते हो, कई बार स्पेस हटाने से आप लॉगिन करते हो, तो दोनों आप ट्राई कर लीजिएगा, आपकी समस्या का समाधान हो जाएगा, आप अपने पोर्टल में लॉगिन है वो कर पाओगे। चलिए अपनी आईडी डालने के बाद आपको नीचे ये जो कैप्चा दी गई है, ये कैप्चा इस बॉक्स में आपको डालनी है। तो चलिए मैं जल्दी से यहाँ पे ये जो कैप्चा है वो डाल देता हूँ। ये कैप्चा है, चलिए कैप्चा मैंने यहाँ पे डाल दी। लॉगिन पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है।
जैसे आप लॉगिन पे क्लिक करोगे तो इस तरह से आप अपने स्कूल की आईडी में है वो लॉगिन हो जाओगे। इस तरह से इंटरफेस आपको यहाँ पे वो दिखाई देगा। अब Admit Card Download करने के लिए लेफ्ट साइड में देखिए आपको नीचे नीचे कंप्यूटर का आइकन है वो दिखाई दे रहा है, इस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है। एग्जाम एक्टिविटी पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आने के बाद एक लिंक आपको दिखाई देगा स्कूल वाइज Admit Card, आपको इसी लिंक पे क्लिक करना है। जैसे इस लिंक पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखिए आपके कक्षा पांचवी और आठवीं का जो एग्जाम सेंटर है वो एग्जाम सेंटर का नाम आपको यहाँ पे दिखाई देगा। अब Admit Card के लिए यहाँ पे देखिए आपको सेशन दे रखा है, सेशन आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे क्लास वो सिलेक्ट करनी है। फिलहाल कक्षा आठवीं के Admit Card आए हैं, जब पांचवी के आएंगे तो कक्षा पांचवी आपको यहाँ पे देखने को वो मिल जाएगी। क्लास को सिलेक्ट करने के बाद आपको गो पे क्लिक करना है। जैसे आप गो पे क्लिक करोगे तो इस तरह से सभी स्टूडेंट की लिस्ट आपको यहाँ पे दिखाई देगी। अब जिस भी स्टूडेंट का आप Admit Card Download करना चाहते हो तो देखिए संबंधित स्टूडेंट के लास्ट में आपको यहाँ पे व्यू का ऑप्शन है वो मिल जाएगा। इस वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो इस तरह से देखिए आपके सामने स्टूडेंट का Admit Card आ जाएगा, जिसके अंदर उसकी पूरी डिटेल होगी। लास्ट में यहाँ पे देखिए आपको टाइम टेबल है वो भी है दिखाई देगा। अब दोस्तों Admit Card को प्रिंट करने के लिए यहाँ पे देखिए सबसे ऊपर आपको प्रिंट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो इस तरह से Admit Card का प्रिंट प्रीव्यू आपको दिखाई देगा। इसे pdf file में वो सेव कर लीजिएगा अपने लैपटॉप, पीसी या फिर मोबाइल में। इसके अलावा यदि आप दूसरे स्टूडेंट का Admit Card Download करना चाहते हो तो यहाँ पे देखिए प्रत्येक के आगे व्यू का ऑप्शन है, क्लिक करो और डाउनलोड कर लीजिए। अगर आप सभी स्टूडेंट का एक साथ Admit Card Download करना चाहते हो तो सबसे लास्ट में आपको यहाँ पे चलना पड़ेगा और सबसे लास्ट में आपको यहाँ पे देखिए व्यू ऑल का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है। और जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो आपने जितने भी आवेदन फॉर्म भरे हैं उन सभी स्टूडेंट के Admit Card हैं कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे वो दिखाई देंगे। अब सभी को यदि एक साथ आप प्रिंट करना चाहते हैं तो सबसे ऊपर आपको यहाँ पे देखिए प्रिंट का ऑप्शन मिल जाता है, इस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है और प्रिंट है वो कर लीजिएगा। तो दोस्तों इस प्रकार से तो अपन कक्षा आठवीं के Admit Card है वो डाउनलोड कर सकते हैं, शायद आप समझ गए होंगे। चलिए अब मैं आपको Admit Card को लेके दो तीन खास बातें बताता हूं। दोस्तों पहली बात तो यह है कि देखिए आपके स्कूल के अंदर कक्षा आठवीं के अंदर जितने भी स्टूडेंट हैं उन सभी के Admit Card हैं, आपको सॉफ्ट कॉपी और हार्ड कॉपी है भविष्य के लिए सुरक्षित है वो रखना, क्योंकि हो सकता है कि भविष्य में किसी स्टूडेंट के Admit Card की आपको आवश्यकता पड़ जाए और पोर्टल से लिंक है वो हट जाए, तो ऐसे में आपको दिक्कत आ सकती है, समस्या आ सकती है। तो सॉफ्ट कॉपी तो आपको भविष्य के लिए सुरक्षित रखनी है अपने पीसी, लैपटॉप, कंप्यूटर या फिर अपने मोबाइल में। चलिए इसके अलावा यहाँ पे दूसरी खास बात यह है कि हो सकता है कि आपने कक्षा आठवीं के जितने स्टूडेंट के आवेदन फॉर्म भरे हो, उनमें किसी एक या दो स्टूडेंट का एडमिट कार्ड वो जारी नहीं हुआ। तो ऐसे में यदि आपके सामने भी इस प्रकार की समस्या है तो संबंधित जो सीबीओ ऑफिस है ब्लॉक लेवल का, उससे आपको संपर्क करना चाहिए, क्योंकि वहां से उस स्टूडेंट का एडमिट कार्ड वो जारी किया जा सकता है। चलिए, इसके अलावा यहाँ पे तीसरी खास बात यह है, देखिए हो सकता है कि किसी स्टूडेंट के एडमिट कार्ड में स्टूडेंट का जो डाटा है, जैसे उसका नाम, माता पिता का नाम, डीओबी है वगैरह वगैरह में यदि किसी प्रकार की कोई गलती है तो समय रहते उसमें आप अपडेट या संशोधन है वो करवा लीजिएगा। और अपडेट करवाने के लिए भी आपको सीबीओ ऑफिस से वो संपर्क करना चाहिए, क्योंकि इसके बाद है शायद आपको मौका मिले या नहीं मिले, तो ऐसे में यहाँ भविष्य में स्टूडेंट को किसी प्रकार की दिक्कत हो सकती है, क्योंकि मार्कशीट में गलत डाटा वो आ सकता है। तो ऐसे में स्टूडेंट के भविष्य को ध्यान में रखते हुए उसका सारा जो रिकॉर्ड है एक बार अच्छी तरह से वो आप मिला है वो लीजिएगा। तो दोस्तों ये हैं दो तीन खास बातें हैं, शायद आप समझ गए होंगे। अगर वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों में भी शेयर कर देना। मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।